एक्सप्रेस नर्ज भारत के टीम इस समय वार्ड नंबर शियत्तर में मौझूद है और मैं जानूँगा यहां पर जो मेरा प्रोग्राम है मेरा वार्ड मेरी सरकार तो देखना यही होगा कि यहां पर किसकी सरकार बनती है यहां का कौन पारशद होगा मेरे साथ कुछ साथी यहां कौन जीत रहा है नासिर भाई आप तो हिंदू है नासिर भाई की बात करते हैं सबका साथ सबका विकास आपको लगता नासिर भाई काम कराएंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि यहां आपको कभी दिक्कत नहीं होती कोई लड़ाई जग्रा किसी प्रकार का सहयोग करते हैं आपका खीके मेरे साथ एक और साथी मौदू दे में से पुछुबा सर क्या ना में आपका राम बाबु गुपता जी क्या लग रहा है यहां चुनाव कौन जीत रहा है नासि करते हैं यहां के पार्शन नासिबाई को चुना चाहते हैं यह गुपता फैमली की जिस तरीके से बताए यह जा रहा है कि हमेशा हिंदू और मुस्लिम लड़ाई जग्रे की बात करते हैं लेकिन यहां पर एक नई मिशाल पेस होती नजर आई है तो उसमें देखना यही होगा कि आप 11 तारिक में होटिंग होनी है यहां का पारशत कौन होगा नमस्कार दोस्तों मैं हूं मुकेश मानप और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज भारत जिद सच दिखाने की एक्सप्रेस न्यूज भारत की टीम आज लखनव से आला हजरत की धरती बरेली आप पहुचिए बरेली में बाड नमबर 70 है इसमाइल गंज बाड का नाम है इंग्लिश गंज नाम है और मेरे साथ जो निर्दल प्रताशी हैं मुहम्मद नासिर नासिसाब हैं मैं इससे जानूँगा कि इस बार के चुनाव में आपके कौन-कौन से चुनावी मुद्दे हैं जो आप इस बहुत स्वागत है एक्सप्रेस में भारत पे इस वहर जो मेरा मुद्दा है तो सिवर लैंग जहां सर बैठ गई है और जहां से क्याना मैं पड़ी रही है वहां मुझे सिवर लैंग पढ़वानी है और जहां जे पैप्लेन हमारी काफी पुरानी हो गई तो पूरे मुझे अपने वार्ड की पाइप लैंग चेंज करानी है यह मुद्दे है आपके तो जनता इस बार जनता का क्या मने पहले भी पारशद रहे हैं पहले भी मैं पारशद रहा हूं जनता मुझे बाखुभी जानती है मैंने इसलिए अपने बैनर पर लिगवाया है काम कराना जानता उपन जानते हैं लोगों को यह मांलों है कि नाशिर वाही के लावा काम कराना कोई जनता ही और इसी बेश पर मैंने अवी रातों में सुपर शकरमसीन चलाई शीवर की सफाहि तो लोग कह रहा है आप नासिरवाही जैसा नेता तो नहीं कोई टैमीं दोतेता तो सिदि पर चुनार से पहले आज दिन के अंदर ही जोड़वा रहा हूं। यहां आप कितना वोटर है। यहां पर करीब शेयर सो बोट है। इसमें अल्पसंख्यत वोटर केकता है। मैं समझता हूं करीब यहां दो साथ बोट छोड़के। बैसे तो करीब तीन सो साथ तीन से बोट गहर मुस्लिम हैं। हिंदू बोट हैं। लेकि सब लोग छोड़के जा चुके हैं। और सो डिर सो हैं। वो एक एक बच्चा आप मालूम कर लें। यह सामने ही रहते हैं। मेरे अलावा किसी को बोट नहीं देती हैं। आपको लग रहा है कि हिंदू, मुस्लिम, सारे लोगा से आपके जीत होने वाली हैं। अब आप यह मौजूद हैं। जा रहे हैं। सारे चेसब वोडों से सारे सारे सब वोडों से करीब मैं अपकी चुनाव जीतू हूँ। तो यह आप नोट कर लें। आप भी आगे जन्ता को दिखा सकोगे कि बीजी पी वालों को 200 वोट और दूसरा जो पिर्तियासी कॉंगरेस से जो खड़ा हुआ है उसको 300 से नीचे नीचे वोट और जो एक बलब से खड़ा हुआ या नी उसको भी 300 और जो सापा का पिर्तियासी उसको मुश्किल से 1,800 वोल भी निए ऐसा यहां की जनता को क्या लगा कि उनासिर भाई को पार्षद बनाती है वो पहले भी देख चुकी है तो दूसरे सबस्द्र ने बिल्कुल काम नहीं करा अब पिछली वार में चुलाब में नहीं खड़ा हुआ तो वो पांस साल तो बिल्कुल दिखाई नहीं गया और मैं ए सवसद ना होते हुए भी इन्होंने सारे काम करा हैं क्या लग रहा है ऐसे नेताव कि हमें जरूरत है जो तेस तर्रारी से अपना काम कराने और इसी वाद पर पड्लिक खुश है और बाड में भी इस बात को आप मालूम करें यहां आपके बाड की जनता मेर किसको बनाना च तो वह सिप्तोमर साफ का ही है और जो हिंदू बोडर कुछ लोग जो विकास वाले चाहते हैं वो सोचते वही गौतम साफ को दे ले तो दोनों की जोनों का है मामला नहीं बराबर तो नहीं 25 परसंट गौतम साफ पिचत्र पिचत्र में अच्छा लिकिन वो करें लिए ना अच्छा मुस्लिम लोग भाजपा से नाराज रहते हैं क्यों वो एक चिन ऐसा है नाराज है लेकिन फिर भी पिचास की वज़े से गौतम साफ की बज़े लोग जो 25 परसंट में कहवा हूं उसको बोड देना चाहते अच्छा एक अतीक का मुद्धा आपने देखा हूगा निशनल सवाल है मैं च्छोटा सवाल पूछ रहा हूं क्या लगरातिक के साथ जो सरकार ने किया है वो कितना सही और कितना गलत बिल्कुल गलत किया एक जब दो आदियों की कोड में सजा बोल दी और वो कोड में हैं तो अब उसके साथ और फिर गौर्णमेंट किसकी बदन से लिए उन्होंने तो यह सोचा कि इससे जो है चुनाव हिंदु-मुस्लिम हो जागा लेकि उसका फैक्ट पूलता हो गया उल्टा हो गया लेकिन यहां करें कि समाजवादी पार्टी का संबल नहीं समाजवादी पार्टी को प्रतासी है उसे सरंडर कर दिया है वो देखी यह चाल थी उन लोगों की क्योंकि तोमर सापको हिंदू बोल भी मिलता है उन्होंने सोचा कि मैं जो हूँ समाजबादी से लड़ूंगा तो सीधा-सीधा हिंदू-मुस्लिम फाइड हो जाएगा मुझ्दा बन जाता है तो मुझे उन्होंने पहले ही कह रहा था कि मैं चुनाब में आप समर्थन दे दे और मैं निर्दल यह चुनाव लड़ूंगा तो यह एक चाल थी जो पहले उसको सक्षाना को टिकेट डिया गया कि पेपर में यही निकले पब्लिक को शो ना हो तो इस उसके हमारा मेर जिताते हैं तो हमारी ट्रपल इंजन की सरकार होगी आज बरेली में कारक्रम कोई किसी भी पार्टी का कोई होता है तो वो कहता तो है हम इस त्वावर में हम काम कराएंगे तो काम तो थोड़ा हुआ है लिए लिए में तो आपने परतियाशी को जिताने की अपिल करेंगे, ठीक है, मेरे साथ एक और इवा साथी मौजूद है, क्या नामे सर आका, हसान अली, हसान अली साब बूट बन गया आका, अभी नहीं हो, हमां अंडर 18 हूं, मां अंडर 18 है, तो यहां आप लोगों में जाते हैं, इवा पिली इस बाड की क्या कहती है, कि नासि काउ जो है, वो काम कराते हैं, उन्हें सिर्फ काम दिखता है, क्योंकि जन्ता काम मांगती है, और अभी जब मौजूदगी में सब काम कराया गया है, जितने भी सिवर हुई है, सिवर बड़ी है, जो लाइटिंग होती है, जहां लाइटिंग नहीं थी, वहां लाइटिंग कर आया गया तो बिना मिंबर होके ये बहुत बड़ी बात होती है कि फून पर काम हो रहा है तो ये इसलिए ही जंटा इने पसंद करती है इस तरीके से आपने देखा कि नासिस साथ की जो लोग पृता है वो इस बाड में वेशुमार है बहुत अच्छा काम किया है जिस तरीक हो है शहर की सरकार और मेरा वार्ड मेरी सरकार तो देखना यही होगा इस बाड में किसकी जीत और किसकी हार होती है आप लोग देखते रहें एक्सप्रेसनोज भारत जिद सच दिखाने की